धाबास्टाइल ग्रेवी औने परफेक्ट मसाला साथे बनेलू आ शाग घरे बनाओ एकदम सैलू छे एलो फ्रेंज आजे हुँद अमारी साथे शेयर करीज एकदम धाबास्टाइल मकाईना शाग नी रसिपी धाबास्टाइल स्पाइसी औने मसालेदार ग्रेवी वाड़ू शाग तो बद्दा ने भावतू ओए छे पर घरे तेवू ग्रेवी वाड़ू टेस्टी शाग अपने घरमा रहेली सामगरिथी ज बनाओ सू तो चे स्वाद मां एकलू टेस्टी छे के एक वाड़ दमें बनाओ सो तो बज्जानों भुलिद जसो तो एकदम सैली रिप्थी एकदम धाबास्टाइल मकाईनु शाग बनानों शरू करिये नवी रेसिपी सिख्वा माटे नेहा कुक बुक गुजराती चैनल ने सब्सक्राइब करो अने साथे बैल आइकोन ने जरूर थी दबाओ नवा रेसिपी वीडियो सौथी पेला जोवा माटे एकदम टेस्टी मकाईनु शाग बना आमाटे आपड़े सवथी पहला मकाईने बॉयल करवानी छे तो तेना माटे पैंड माँ एक कप जेटलू पाणी आड करी दईये हवे में आईया एक कप जेटली अमेरिकन कौन लिदेला छे आँ अमेरिकन कौन स्वाद मा मिठा होवानी साथे एकदम फटाफट बॉयल थाई जये छे तमें अमेरिकन कौन नी जग्या है देशी मकाईन उप्योग पर करी शको छो तेने आड करी दईये हवे शाक माटे मकाईने एकदम सरस कलर नी साथे टेस देवा माटे में आईया एक चोथाई चमची जेटलो हरदर पावडर ली देलो छे साथे स्वाद प्रमाने थोड़ू मिठू अने में आईया अरधी चमची जेटली खाण ली देली छे तेने एड करी ने मिक्स करी दईए शाक माटे मकाई ने बॉयल करती वक्ते तेमा सेज हरदर, बीठू अने खाण उमेरवा थी तेनो कलर अने स्वाद एकदम सरस थाई जसे तो छेने मकाई ने बॉयल करवानी एकदम रेस्टरेंट स्टाइल ट्रिक तो लगबग 3 मिनिट जे उठाई ग्यों छे अने तमें जो ही शकोजो के मकाई एकदम सरस रिते बॉयल थे गए छे आँ अमेरिकन कौन होबा थी तेने बॉयल थे दा खुब जोचो समय लागे छे तो हवे गेस नी फ्लेम बंद करी दईए तो हवे स्ट्रेणा नी मदद थी बफायली मकाई माथी बद्दूज पाणी काढी लईए तो हवे फटा फट एकदम रेस्ट्रेंट स्टाइल मकाई नू शाक बनानू शरू करिए तो तेना माटे में या मीडियम गेस नी फ्लेम पर एक पैन राखेलू छे हवे तेमा त्रोण मोटी चमची जेटलू तेल एड करी दईए साथे में या एक मोटी चमची जेटलू बटर लिदेलू छे बटर नाखू ओप्शनल छे पन तेना थी शाक नो स्वाध एकदम सरस लागे छे तो तेला ने बटर गरम थई गया छे हवे में आई या अरधी चमची जेटलू जीरू लिदेलू छे तेने एड करी दईए अने जीराने सारी रिते रोस्ट करी लईए हवे में आई या पात्थी चल लसन्नी कड़िने एकदम जीनी समारी लिदेली छे तेने एड करी दईए साथे में एक इच आदूना टुकड़ा ना पणार इतना झीना 20 करीली देला छे तेने पण एड करी देये अने में यहां तिखाष माटे बे लीला मर्चा ना एकदम झीना 20 करीली देला छे लीला मर्चा तमें तमारा टेस्ट प्रमाणे वदू के उच्छा करी शको छो तेने पन एड करीने बद्धी जवस्तुने सारी रिते सोते करी लईए जेथी लसण नो काचो स्वाद वयोस जाए तो लसणा ने आदू सारी रिते सोते थई गया छे हवे में आई या बे मीडियम साइज नी डूंगली ना आर इतना जीडा पीस करी ली देला छे तेने एड करी देए हवे आपने डूंगली ने ट्रांस्परंट थाए त्या सुधी सारी रिते सोते करी लईए जेथी तेनो काचो स्वाद वयोस जाए तो लगभग बे थी त्राण मिनिट जेऊ थाए गयू छे अने तमे जोई शको छो के डूंगली सारी रिते सोते थाए ने ट्रांस्परंट थाए गये छे हवे गेस नी फ्लेम लोक करी ने आपने शाकमा मसाला एड करवाना छे तो में या अरधी चमची जेटलो हरदर पावडर ली देलो छे साथे में बे चमची जेटलो कश्मीरी लाल मर्चू पावडर ली देलो छे कश्मीरी लाल मर्चू पावडर नो उप्योग शाकमा करवा थी शाकनो कलर एकदम सरसावे छे साथे एक चमची जिटलू धाना जीरू पाउडर अने अर्धी चमची जिटला सेकेला जीरा नो पाउडर एड करी देए अने स्वात प्रमाणे मीठु एड करी ने मसाला ने तेल मां सारी रिते सोते करी लेए मसाला ने आ रिते तेल मा एड करवा थी अपड़ा शाक नो कलर एकदम सरसावे छे पढ़ा आई याँ ए वात नू खास ज्यान राखू के मसाला ने सौते करती वक्ते गेस नी फ्लेम लो राखवी ठेथी मसाला बड़े नहीं तो अपड़ा मसाला सारी रिते सौते थाई गया छे हवे में आई याँ बेक अप एटले के 5 मेडियम साइज ना टमेटा ना आर इतना जीना पीस करी लिदेला छे तेने एड करी दए ये साथे में अड़धाक अबजेकली टमेटों प्यूरेली देली छे तेने पन टमेटा साथे एड करी ने पदीज वस्तुने सारी रिते मिक्स करी लई है तो हवे आपणे शाक नी ग्रेवी माटे टमेटा ने त्या सुधी कुक करवा ना छे त्या सुधी ते एकदम सौफ्ट अने मैशी ना थेई जाए तो तेना माटे मीडियम गेज नी फ्लेम पर धाकन ठाकी ने टमेटा ने चार्थी पांच मिनिट माटे कुक करी लई है तो आपणा टमेटा कुक थाई छे त्या सुधी आपणे मिक्षर जार माँ शाक माटे नी काजू और मगत तरी ना बीनी पेस्ट बनावी लई है तो तेना माटे में या चाथी साथ काजू और बे चमची जिटला मगच तरी ना बीने अरधी कलाग माटे गरम पाणी माँ पलाडी दी धेला हाता तो तमें जोई शकोचों के ते बनने वस्तु ए एकदम सौफ्ट थाई गए छे अवे तेने मिक्षर जार माँ एड करी दईए साथे वन फोर्थ का अबजेटलू ठंडू दूद अने एक मोटी चमची जिटली में घर नी मलाई ली धेली छे तेने एड करी दईए अवे बद्धी जवस्तु ने एकदम सारी रिते ग्राइंड करी लेगे तो एकदम साली रिती रेस्टरंट ना शाक मा एड थती होए तेवी अपड़ी वाइट पेस तयार थे गए छे पन जो घर मा काजू अने मगत दरी ना भी ना होई तो तमे शाक मा वाइट पेस नी जगिया है वन फोर्थ का अपजेटलू घाटू दही आड करी शको छो तेना थी पन आपड़ा शाक नो टेस्ट एकदम धाबा स्ट्राइल आउसे अने हाँ दही आड करती वक्ते अपड़े ए वाद नो खास ध्यान राकवानुचे कि अपड़े दही थोडू मोडू लेवानुचे अने देने शाक मा एड केरा पची सत्त धलावता रहवानुचे तो हवे ढाकन खोली ने अपड़े शाक ने जोई लाईए तो तमें जोई शकोचो के टमेटा मा थी तेल छुट्टू पढ़वा लाईगू छे मिन्स ते एकदम सारी रीते कूक थैने सौफ्ट थाई गया छे हवे में आई या शाक भाजी नू मैशर ली देलू छे हवे मेशर नी जग्या एकोई पन वाठकी नोप्योग पर करी शकोचो हवे मेशर नी मदेत थी आपने टमेटा ने एकदम सारी रीते मैश करी लईए कूक थैला टमेटा ने मैश करवा थी ग्रेवी नू टेक्शर एक सर्खू अने एकदम परफेक्ट आऊ से तो तमे जोई शकोचो के टमेटा एकदम सारी रीते मैश थैग्या छे अने ग्रेवी नू टेक्शर एक सर्खू थैग्यो छे अवे तयार करेली काजू नी पेस्ट ने एड़ करी दईए अने तेने पन टामेटानी ग्रेवी साथे एकदम सारी रिते कुक करी लईए तो लगबग बेथी त्रोण मिनिट जेवु थाई ग्यू छे अने तमें जोई शको छो के ग्रेवी माथी आर इतनो तेल छुटू पड़वा लाईगू छे मिन्स आपड़ी काजूनी पेस्ट एकदम सारी रिते कुक थाई गए छे हवे ग्रेवी नी कंसिस्टनसी एकदम परफेक्ट करवा एटले के तेने थूड़ी पतली करवा माटे मिया या एक कप जेटलू पाणी लिदेलू छे तेने एड करी ने मिक्स करी लईए पाई या शाक नी ग्रेवी मा तमे पाणी तमारे जे रितनी ग्रेवी जाड़ी के पतली जोती होए ते रितना तमारे एड करवानू छे हवे आपणा बफाएला एक कप जेटला कौन ने ग्रेवी मा एड करी ने मिक्स करी लईए हवे ढाकन ढाकी ने मीडियम टू लो गेस नी फ्लेम पर शाक ने पाथी साथ मिनिट माटे कुक करी लईए जेथी मसाला नी बद्दीज फ्लेवर कौन साथे मिक्स थाई जाए तो पाथी साथ मिनिट थाई गए छे हवे ढाकन खोली लईए तो तमें जो ही शको छो के शाक एकदम सार रिते कुक थाई ग्यों छे हावे में आई यां अर्दी चमची जेटलो गरम मसाला पावडर ली देलो छे तेने एड करी दईए साथे में अर्दी चमची जेटली कसूरी मेथी ली देली छे तेने हाथे थी क्रश करी ने शाक मा एड़ करी दईये धाबा स्टारी शाक मा कसूरी मेथी नो स्वाद एकदम सरस लागे छे साथे में वन फोर्थ का अबजेकली जीनी समारेली कोथ मिली देली छे अवे बद्धी जवस्तुने शाक मां एकदम साली रिते मिक्स करी लई है शाक बनावती वक्ते अपने ए वातनों खास द्यान राखवानू छे के गरम मसाला पाउडर अने कसूरी मेथी सौथी छेले एट करवाना छे छेथी तेनी सुगन शाक मां एकदम सरसावे तो एकदम साली रित थी अपनों टेस्टी मकाईनों शाक तयार छे बाईनों छेने एकदम धाबा स्टाईल चोताज खावानू मन्थाई जाए उछे तो परोठा के नान साथे खावानी मज्या आवे वा एकदम धाबा स्टाईल मकाईना शाक ने उपर थी थोड़ा चीज थी गानिश करी लई तमें चीज नी जग्या है पनीनों उप्योग पर करी शको छो तो मसाला अने ग्रेवी ना परफेक्ट टेस साथे बनेला धाबा स्टाईल आ मकाईना शाक नी लखेली रेसिपी जोती होए तो मैं वेबसाइड नी लिंक डिस्क्रिप्शिन बोक्स मां आपे ली छे जो तमने मारी आज नी रेसिपी गमी होए तो मैंने कमेंट सेक्षिन मां जरूर ठीके जो साथे मारा वीडियो ने लाइक और फ्रेंड्स मां शेर कर जो अने मारी चैनल ने सब्सक्राइब करवानों ना पूल सो तो फरी मड़ी एक नवी रेसिपी साथे